हेलो दोस्तों, मैं धीरज कुमार आपके अपने YouTube channel only for competitors पर आपका स्वागत है। दोस्तों आज का टॉपिक है स्वपोषी पोषण और विषमपोषी पोषण में अंतर। तो दोस्तों ये मोस्ट important topic है किसी भी प्रकार के कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए, इसलिए दोस्तों वीडियो को आप जरूर पूरा देखिएगा क्योंकि मैं इस वीडियो पर इस टॉपिक को अच्छी तरह से कवर किया हुआ हूँ। चलिए दोस्तों वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो इससे पहले अगर इस पर नए हैं तो नीचे देखिए सब्सक्राइब बटन जो दबाएगा, साथ ही बेल आइकन जरूर क्लिक कीजिएगा ताकि आपको इसी प्रकार के एजुकेशनल वीडियो का नोटिफिकेशन मिलती रहे वो भी सबसे पहले। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए दोस्तों हम शुरू करते हैं स्वपोषी पोषण और विषमपोषी पोषण में अंतर। तो दोस्तों स्वपोषी जीव पहले हम किसको बोलेंगे मैं आपको बता दूं। तो स्वपोषी जीव हम उन जीवों को बोलेंगे जो अपने ऊपर निर्भर रहते हैं, न कि दूसरों के ऊपर। ये अपना खाना स्वयं बनाते हैं। और विषमपोषी जीव हम उनको बोलेंगे जो अपने ऊपर निर्भर नहीं रहते हैं, वो दूसरों के ऊपर निर्भर रहते हैं और अपना खाना स्वयं नहीं बनाते हैं। तो मेरा स्वपोषी पोषण का पहला अंतर है, यह केवल हरे पेड़ पौधे में होता है। स्वपोषी पोषण केवल हरे पेड़ पौधे पर होता है क्योंकि यह आत्मनिर्भर होते हैं, वो दूसरे के ऊपर निर्भर नहीं रहते हैं। ठीक है, ये अपना खाना स्वयं बनाते हैं, इसलिए इस पर स्वपोषी पोषण जो होगा वो पेड़ पौधे में होता है। और वहीं मेरा विषमपोषी पोषण यह हरे पेड़ पौधे के अतिरिक्त अन्य सभी जीवों में होता है। ठीक है, हरे पेड़ पौधे के अतिरिक्त यानी कि हरे पेड़ पौधे जो होते हैं वो स्वपोषी पोषण होता है, इसमें ये स्वपोषी होते हैं। और अन्य जो जीव हो जाएंगे उस पर विषमपोषी पोषण होता है, यह विषमपोषी जीव होते हैं। ठीक है, तो मेरा स्वपोषी पोषण का दूसरा अंतर है, इसके लिए कार्बन डाइऑक्साइड सी ओ टू, ठीक है, और सूर्य का प्रकाश और जल एच टू ओ, ये तीनों आवश्यक हैं। ठीक है, पेड़ पौधे जो अपना खाना बनाएंगे तो उसके लिए उसको कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए, सूर्य का प्रकाश चाहिए और जल चाहिए, तभी वह अपना खाना बना सकते हैं। और वहीं मेरा विषमपोषी पोषण में इसके लिए सूर्य का प्रकाश, कार्बन डाइऑक्साइड इत्यादि अनिवार्य नहीं है। ठीक है, विषमपोषी पोषण में कार्बन डाइऑक्साइड और सूर्य का प्रकाश ये आवश्यक नहीं होता है। हाँ, जहाँ जल की बात है तो जल आवश्यक होता है। ठीक है, और मेरा स्वपोषी पोषण का तीसरा अंतर है, इसमें भोजन के पाचन की आवश्यकता नहीं होती, इसमें भोजन के पाचन की आवश्यकता नहीं होती। और वहीं मेरा विषमपोषी पोषण में इसमें भोजन के पाचन की आवश्यकता होती है। ठीक है, इसमें भोजन की पाचन की आवश्यकता होती है तभी तो उसको ऊर्जा मिलेगी। ठीक है, विषमपोषी जीव को। तो मेरा स्वपोषी पोषण का चौथा अंतर है, कार्बन तथा ऊर्जा संबंधित स्वपोषी जीव के आवश्यकताएं प्रकाश संश्लेषण द्वारा पूर्ण होती है। मैंने आपको बताया इसकी जो कार्बन तथा ऊर्जा संबंधित स्वपोषी जीव की आवश्यकता होगी वो का प्रकाश संश्लेषण द्वारा पूर्ण होगी। और वहीं मेरा विषमपोषी पोषण में जंतु अपने भोजन हेतु पौधों एवं शाकाहारी प्राणियों पर निर्भर करते हैं। ठीक है, ये अपना खाना स्वयं नहीं बनाते हैं, यह पौधों पर अपना निर्भर रहते हैं या फिर शाकाहारी प्राणियों पर निर्भर रहते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये था मेरा स्वपोषी पोषण और विषमपोषी पोषण में अंतर। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो आसानी समझ में आ गया होगा। अगर नहीं आया है तो आप दो तीन बार ये वीडियो देख लीजिए, आपको आसानी समझ में आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों जल्दी जल्दी लाइक कीजिए, जल्दी जल्दी हम दोस्तों के पास शेयर कीजिए और अगर इस चैनल पर नए हैं आप तो subscribe करना ना भूलें, ठीक है। फिर मिलेंगे नए एजुकेशनल वीडियो के साथ। Thank you.